नमस्कार। सो <clears throat> जैसे कि आप जानते हैं, जयपुर गया हुआ था मैं एक छोटे से टूर के लिए और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें मिला। एनीवे सो कई लोग पूछ रहे हैं कि सर ये काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, और ख़ासकर जब हम देखते हैं कि भी तमिलनाडु का फॉर्म तो निकल के बंद हो गया, अगर हम बड़े states की बात करें अदर देन अरुणाचल, मेघालय वगैरह, और पौंडीचेरी का खुल गया है, पंजाब का खुल गया, आज से आपको पता होना चाहिए। तो क्या इनकी, और अक्सर ना ये लोग लास्ट डेट भी बता देते हैं तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो पहले चीज़ अब मैं बार बार कहता हूँ कि कॉमन काउंसलिंग नहीं हो रही है और सब states MCC counselling के पीछे चलेंगे। देखिए, रजिस्ट्रेशन कराना के मल्टीपल पर्पज़ होते हैं और कभी कभार किसी, जैसे केरला हो गया, उनके पास तो बहुत सारे कोर्स हैं, राइट, और उनके कॉमन प्लेटफॉर्म है तो इसलिए वो लॉन्च कर देते हैं और उन्होंने रजिस्ट्रेशन करा लिया। It actually gives revenue also to the government, right. जैसे पंजाब ने अभी लॉन्च कर दिया है, बट that doesn't mean कि पंजाब को डिसीजन या फैसला ले लेगा, चॉइस फिलिंग भी बाद में कराएगा और गलती से चॉइस फिलिंग करा भी थे तो रिजल्ट MCC रिजल्ट वन से पहले नहीं आएगा। अब कमिंग बात बैक कि MCC की काउंसलिंग यूजी में क्यों delay हो रही है। देखिए, इस समय सब कुछ ठीक है, कोई लास्ट ईयर की तरह कोर्ट केस नहीं चल रहे हैं कि कोई पेपर में क्वेश्चन गलत था, ये था वो था। इस समय जो मेरी अपनी जानकारी कह लीजिए या मेरा अपना लॉजिक कह लीजिए कि इस समय भारत सरकार या यूपी सरकार उत्तर प्रदेश में कुछ नए कॉलेज खोलने के चक्कर में है, और क्योंकि अगले साल इलेक्शन है सेंट्रल गवर्नमेंट के, और देखिए यूपी एक बहुत बड़ा ना वो है फैक्टर है, राइट, और यूपी में प्रभाव पड़ता है। जब भी मैं हमेशा समझाता हूँ, जो मेरे पास लोग आते हैं, कि मेडिकल कॉलेज खोलना एक चुनावी पॉलिटिकल मुद्दा होता है। तभी तेलंगाना में भी बहुत सारे इस साल खोले गए हैं, क्योंकि उसमें तो इसी साल चुनाव है, और आंध्रा में खोले गए हैं, और चूँकि अगले साल चुनाव है यूपी में, तो अगले साल तो क्या है ना, चुनाव सेंटर का पहले हो जाएगा इलेक्शन से, राइट, तो उनको अभी करवाना है ताकि मई से पहले हम ये कह सकें अगले प्रचार में कि देखो जी हमने तो यूपी में इतने मेडिकल कॉलेज खोल दिए। तो उस परमिशन की वेट हो रही है I think NMC, क्योंकि वो जो हम जानते हैं कि कॉलेज जब ये एमरजेंसी में हाबर तबड़ी में खोले जाते हैं तो उनकी क्वालिटी क्या रहती है, तो एनएमसी पूरी तरह से अपनी आंखें भी, भी नहीं बंद कर सकती, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रेशर में भी है और अभी तक वो अप्रूवल नहीं हुआ है, और कुछ नहीं कह सकते कि कब होगा, अगले दो दिन में, पाँच दिन में, या मना कर देगी एनएमसी, क्योंकि अगर एनएमसी अप्रूव करती है तो फिर एक मुद्दा बन सकता है ना, अगर वो कॉलेज बहुत ही बेकार में तो पता भी नहीं किस लोकेशन में आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं, राइट। और इन्होंने बस यही बोला है कि हर डिस्ट्रिक्ट में खोलना है, तो हम मान के चलिए उसी डिस्ट्रिक्ट में आएंगे जहाँ फ़िलहाल कॉलेज नहीं है, और ज़बरदस्ती खोले जा रहे हैं, सभी अस्पतालों वाली बिल्डिंग में खोले जा रहे हैं, मतलब कॉलेज के लिए कोई बिल्डिंग, कोई अलग से इंफ्रा जनरली नहीं है। तो ये वजह है लेट होने की, कोई और मत घबराइए, डेफिनेटली पंद्रह तारीख से स्टार्ट नहीं होने वाली, जो मैंने पहले ही कहा था। हाँ, वीडियो मैंने नहीं बनाया था, पर अपने जो हमारे क्लाइंट्स की लिस्ट होती है उनको मैंने बता दिया था कि कोई नहीं है। और अब जो हालात दिख रहे हैं, क्योंकि आज चौदह तारीख हो गई है, और मैं हमेशा कहता हूँ कि वीकेंड पे तो वैसे कभी कुछ नहीं करते, तो अब जो रियल काउंसलिंग है, जिसे हम पता है फॉर्म फिलिंग राउंड वन का, वो मुझे डाउट है कि वो लास्ट वीक ऑफ जुलाई, मतलब कि होगा भी तो तेईस चौबीस जुलाई से पहले MCC की काउंसलिंग मेरे हिसाब से स्टार्ट नहीं होगी। और फिर ये लोग आठ दिन का गैप देते हैं, तो हम मान के चलते हैं जो रियल काउंसलिंग है states की वो फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में होगी। तो वो दस दस दिन का जो इनका गैप चलता है वैसे चलेगा, और फिर भी चल जाए तो I think September and तक ये काउंसलिंग ख़त्म करके अक्टूबर के बिगिनिंग में क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि दो महीने का समय बहुत होता है। तो जो भी सुनना चाहते हैं I think broadly आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि <clears throat> और मैं एक और सलाह दूंगा कि जब समय मिल रहा है ना बहुत, तो पेरेंट बहुत ज़्यादा वीडियोस देख रहे हैं, जी हाँ, बहुत ज़्यादा लोगों से बात कर रहे हैं, मैनी कंसल्टेंट से बात कर रहे हैं, हर तरह का कंसल्टेंट है मार्केट में, कोई जेनुअन भी है, कोई एजेंट भी है, कोई आपको सीट का लालच देते हैं, कोई कंफर्म सीट का लालच देते हैं, किन्हीं के ऑफिस बड़े शानदार होते हैं जिनको देखकर आप चकाचौंध में आ जाते हो। तो वो आपका काम है। और समटाइम यही होता है कि जब हम ओवर एनालिसिस करते हैं ना तो मामला ख़राब हो जाता है। और मैं फिर से रिपीट करूँगा, जबकि मैं अपने चैनल पे पचास बार पहले बोल चुका हूँ, तो क्विकली बोलूँगा, लास्ट ईयर की कट ऑफ हर मामले में एक एक्सेप्शन था, तो सिर्फ लास्ट ईयर की कट ऑफ को देख के जजमेंट मत कीजिएगा, कि ना करना भी है तो लास्ट टू लास्ट ईयर के देख के कीजिएगा, ठीक है। और दूसरा, सरकारी कॉलेज की सीट भरने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा कि सरकारी कॉलेज में जब सीटें बढ़ती हैं ना तो कट ऑफ पे कोई बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता, प्राइवेट में पड़ती हैं तो उसका प्रभाव ज़रूर पड़ता है, वो मैं आपको अलग से वीडियो में समझा दूंगा। सो मोटा मोटी ये है, हमसे संपर्क करना चाहें, और बहुत लोग कर रहे हैं, मैं तो हैरान होता हूँ, कुछ फ़ोन ऐसे आते हैं। और देखिए अक्सर जो हमारा ये पहली मीटिंग है, पहला फ़ोन कॉल है, ये तो एक दिखाने के लिए आपको मेरी नॉलेज और मेरा एक्सपीरियंस और हमारी कमिटमेंट। हम उम्मीद ये करते हैं कि उसमें से काफ़ी लोग हैं जो हमारी प्रीमियम सर्विसेज लेंगे, जो हमें साठ बच्चे लेने होते हैं। बट कल कल ही एक हुआ, मैं नाम नहीं लूँगा, कुछ नहीं करूँगा, कहते हैं सर सॉरी, हम एक्चुअली ना पचास हज़ार तो किसी को दे चुके हैं, फिर आपका वीडियो सुना, आपको भी पाँच हज़ार रुपये दे रहे हैं, और आप बुरा मत मानना, हम आपसे ना हर हफ्ते दस दिन में पाँच पाँच हज़ार की कॉन्फ्रेंस करते रहेंगे, क्योंकि क्या करें, उसको तो पैसे दे दिए, उसको डॉक्यूमेंट भी दे दिए हैं, और अब वो हमें डर लग रहा है कि कहीं हमने उससे काउंसलिंग नहीं कराई तो वो हमारा नेगेटिव ना करते। वो लोग इतने डरते भी हैं, पता नहीं क्यों। तो ये हालत है कि कई लोग दूसरों के पास चले गए, फिर जब हमसे फ़ोन पे एक बार बात करते हैं, मुझसे मिलते हैं, तो अक्सर ये कहते हैं सर काम आपसे कराना है, पर क्या करें, डॉक्यूमेंट और पैसे किसी और को दे दिए। मैंने वही कहा, मैं कहा डॉक्यूमेंट देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और पैसे तो अगर आप उसको कह दोगे कि जी मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, मेरा विचार बदल गया और जो मैंने फ़ीस दिया वो माफ़ कर दो, तो वो छोड़ भी देगा। ये जनरली सलाह है आप सबके लिए, ओके। तो लोग ऐसे आते हैं, तो कई लोग ये ढाई हज़ार पाँच हज़ार की जो मीटिंग्स है ये खाली वन टाइम है, मैं रिपीट करता हूँ।
और उसके बाद पर्पज़ यही रहता है कि आप हमारा काउंसलिंग का पैकेज लीजिए, जो मोस्टली फोर्टी थाउजेंड की रेंज में आ जाता है। जो बहुत ही एक्सेप्शनल केसेस होते हैं वहीं पर वो महंगा जाता है, जहाँ मार्क्स कम होते हैं और डिमांड कुछ स्पेसिफिक होती है। ओके, हमें संपर्क करना चाहें आप जानते ही हैं, nine six four three three six two three two zero. मैं एक और बात बता दूं, जब भी आप कॉल करते हैं हमारा आई वी आर में कुछ गड़बड़ है तो एक बार आपने नोट किया होगा फ़ोन काटा जाता है और फिर आपको कॉल बैक किया जाता है, वो हमारी प्रोसेस का पार्ट है। वैसे नंबर भी बिल्कुल चालू है, वैलिड है, बट फिर हमारी जो दूसरे रिसोर्स है वो आपको कॉल बैक करते हैं, तो इस वजह से आप एक बार देखते हो कि वो नंबर काटा जाता है तो ठीक है उसको, वरना वो नंबर अच्छी तरह कंपनी का नंबर है। पहले वो नंबर आई वी आर के अंदर था, तो आई वी आर से उसको अभी हटाया गया है, कुछ आई वी आर में दिक्कत चल रही है। ओके, आपका दिन शुभ हो। तो आपको आप नोट करोगे हमेशा आपको पाँच दस मिनट के अंदर एक कॉल बैक आ जाएगी। Take care, bye bye.